हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आज आपसे मैं Epsom salt के बारे में बात करने वाली हूँ कि Epsom salt होता क्या है, इसको कैसे यूज़ किया जाता है और इसको यूज़ करके हमारे plant को क्या फ़ायदा मिलने वाला है। तो मैं आपको इन सभी चीज़ों के बारे में बताने वाली हूँ। Epsom salt हमारी plant की ऑल ओवर ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा होता है। ये हमारे plant को बहुत स्ट्रॉन्ग बनाता है और प्लस जो फोटोसिंथेसिस का काम होता है ना, उसको भी तेज़ करता है। अच्छा, मैं ये भी बताऊं आपको कि Epsom salt का कुछ जगह यूज़ होता है, कुछ जगह नहीं यूज़ होता है, तो ये मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी, तो आप स्किप मत करिएगा। और इसको दो तरीके से दिया जा सकता है। Epsom salt दो वे में हम अपने plant को दे सकते हैं। आपको जो भी तरीका सही लगता है आप उसको चुनिए और अपने plant को दीजिए। हाँ, मैं एक चीज़ और आपको बता दूं कि ये एक केमिकल फर्टिलाइज़र है, तो आप अपने plant को इसको मंथ में सिर्फ एक ही बार दीजिएगा। ऐसा नहीं कि आप हफ्ता दस दिन में या पंद्रह दिन में दे रहे हैं, नहीं, एक बार दीजिए, चाहे किसी भी मेथड से दीजिए, दोनों में से कोई भी मेथड मेथड चूज़ करिए, लेकिन सिर्फ एक ही बार देना है मंथ में। तो उसके लिए क्या करना है, सबसे पहले हमें Epsom salt, ये देखिए ये है Epsom salt, ये ना तो चीनी है और ना ही नमक है, आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। ये है मैग्नीशियम सल्फेट यानी Epsom salt. तो हम इसको किस तरह देंगे, पहले हम इसे डायरेक्ट सॉइल में देंगे, तो ये पहला मेथड है। तो इसके लिए हमें अपनी सॉइल को लूज़ करना होगा, अच्छे से चारों तरफ से हम अपनी मिट्टी में गुड़ाई कर लेंगे ताकि हमारे मिट्टी थोड़ी सी लूज़ हो जाए। और आप ध्यान से गुड़ाई करिएगा, हमारी रूट बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब ना हो। तो क्या करेंगे, सॉइल को एक किनारे कर लेंगे और उसके बाद चारों तरफ से मिट्टी को इकट्ठा कर लेंगे। फिर हम लेंगे Epsom salt. अब हमें ये भी देखना है कि किस plant में कितना डालना है। जैसे मेरा ये जो गमला है ये आठ इंच का है, तो मैं इसमें हाफ स्पून ले रही हूँ। अगर आपका गमला बारह से चौदह इंच का है तो आप इसमें वन स्पून डाल सकते हैं। ऐसे ही अगर आपका गमला और बड़ा है तो आप क्वांटिटी को बढ़ा लीजिएगा, अगर छोटा है तो घटा लीजिएगा। तो उसके बाद चारों तरफ जब हम Epsom salt डाल देंगे तो उसको अपने सॉइल में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये बहुत ज़रूरी है, जब आप अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो आपका Epsom salt बहुत जल्दी आपके plant को मिलेगा, और अगर ऊपर ही रहेगा तो आप पानी डालेंगे तो उसको डाइल्यूट होने में टाइम लगेगा। तो इसीलिए अच्छे से कवर कर दीजिए उसे। और कवर करने के बाद हमें इसे ऐसे ही नहीं छोड़ना है, हमें इसमें वाटरिंग करनी बहुत ज़रूरी है। वाटरिंग करने से क्या होगा ना कि अच्छे से हमारे सॉइल में हमारा जो Epsom salt है वो मिक्स हो जाएगा और हमारे रूट को अच्छे से मिलेगा भी। तो चारों तरफ से बढ़िया से पानी दे देना है। देखिए मैंने दे दिया है हर तरह से। ये बहुत, बहुत ये तरीका बहुत इजी है, आपको इसमें बहुत मेहनत की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इसके बाद एक और तरीका है जिसको हम अपने plant में दे सकते हैं। तो चलिए मैं अब आपको दूसरा मेथड बताती हूँ कि अब हम दूसरे मेथड में किस तरह अपने plant को Epsom salt दे सकते हैं। तो उसके लिए मैंने स्प्रे बॉटल ले ली है।
ये स्प्रे बॉटल है और इस स्प्रे बॉटल में मैंने आधा लीटर पानी ले लिया है। ये देखिए आधा लीटर पानी है और इस आधे लीटर पानी में मैं कितना डालने वाली हूँ Epsom salt वो भी मैं आपको बताती हूँ। मैंने इसमें हाफ स्पून Epsom salt लिया है। जैसे आधा लीटर पानी है तो हाफ स्पून Epsom salt, अगर एक लीटर पानी है तो एक स्पून, और अगर दो लीटर है तो दो स्पून, ऐसे करके आप अपने पानी के अकॉर्डिंग आप Epsom salt को बढ़ा सकते हैं और अगर कम करना है तो कम भी ले सकते हैं। तो इसको अच्छे से टाइटली बंद कर दीजिएगा और बंद करने के बाद इसको, ये बहुत जल्दी पानी में मिक्स हो जाता है तो आप बहुत मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, बस आप थोड़ी देर उसको अच्छे से शेक कर लीजिए, उससे ये मिक्स हो जाएगा हमारे वाटर में और ये रेडी है अब अपने plant में स्प्रे करने के लिए। तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ स्प्रे करते करते ये भी बता दूँ कि इस plant, इस Epsom salt को जब हम plant में देंगे तो हमारे plant को क्या-क्या फ़ायदे मिलने वाले हैं। तो नंबर एक, पहले तो हमें ये जैसे इसमें मैग्नीशियम सल्फेट है ना, तो मैग्नीशियम क्या होता है, मैग्नीशियम से हमारे जो plant की लीव होती हैं वो बहुत हरी भरी रहेंगी, बहुत चमकदार होंगी और बहुत बड़ी बड़ी निकलेंगी, बहुत खूबसूरत हरा भरा सा हमारा plant हो जाएगा। दूसरी बात, ये हमारे plant की ग्रोथ में बहुत हेल्प करता है। जैसे इसको डालने से हमारे plant की ग्रोथ की स्पीड जो होती है ना वो काफ़ी फास्ट हो जाती है। तीसरी बात, जब हम कोई भी plant रिपोर्ट कर रहे होते हैं तो ऐसे में plant को शॉक लगता है, तो उस शॉक से बचाने के लिए कि हमारा plant शॉक में ना जाए, हम उस समय रिपोर्टिंग करते समय Epsom salt का यूज़ कर सकते हैं। क्या एप्सम, जैसे आप जब plant लगा रहे हैं, आप अपने सॉइल में हाफ स्पून या वन स्पून अपने गमले के हिसाब से उसमें Epsom salt डाल के आप अपने plant को रिपोर्ट कर दीजिए और आपके plant को कुछ नहीं होगा। ये रोज़ के plant के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। जैसे हमारे रोज़ plant ठंडियों में ज़्यादा अच्छे से ग्रो होते हैं, ठंडियों में ज़्यादा फ्लावरिंग करते हैं, तो उसके लिए क्या होता है, अगर आप डालेंगे तो जो आपका रोज़ का फ्लावर है वो बहुत बड़ा निकलेगा, उसका कलर बहुत खूबसूरत होगा, उसकी लीव्स बहुत शाइन करेंगी और प्लस ये ग्रोथ बहुत फास्ट करेगा, क्योंकि विंटर का सीजनल plant होता है रोज़ और उसी समय उसको ग्रोथ भी करनी होती है, फ्लावरिंग भी करनी होती है। तो ऐसे में अगर आप Epsom salt डालेंगे तो वो बहुत फास्ट ग्रोथ करेगा और बहुत अच्छे फ्लावर देगा आपको। तो इस तरह आपको हर plant में अच्छे से स्प्रे कर लेना है। स्प्रे करते समय आप ध्यान रखिएगा कि आप दिन में करें, या तो सुबह या तो फिर शाम को तीन चार बजे। तो आशा करती हूँ कि आप लोगों को पता चल गया होगा Epsom salt के बारे में। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।